दोस्तों नमस्कार। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के भीतर यह बड़ा गंभीर चिंतन है कि आखिर सर संघ चालक नागपुर में क्यों रहे, उनकी जगह दिल्ली में क्यों नहीं होनी चाहिए और दिल्ली में जो संघ का हेडक्वार्टर है वहीं पर उनका निवास भी क्यों नहीं होना चाहिए। 1925 में हेडगेवार ने जब राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ को बनाया, उस वक्त ठीक है वो नागपुर में थे, लेकिन लगभग अब 100 बरस होने आ रहे हैं और इन 100 बरस के भीतर आरएसएस बहुत बदल चुकी है। इस दौर में अब राजनीतिक शुद्धिकरण की जरूरत नहीं पड़ती है, बल्कि राजनीतिक सत्ता ही संघ के स्वयंसेवकों की होती है। संघ ने जो जो मुद्दे इस दौर में उठाए, उन मुद्दों के आसरे सीढ़ी दर सीढ़ी चढ़ते हुए जब वह सत्ता तक पहुंच गई और उसके अपने प्रचारक के हाथ में जब मौजूदा सत्ता है, तो फिर ऐसे में उन मुद्दों का क्या मतलब, उस पहचान का क्या मतलब। और भारतीय समाज के भीतर जब सबसे बड़े संगठन के तौर पर आरएसएस की मौजूदगी है, जो खाद का काम करती है bjp को सत्ता में दिलाने के लिए, तो ऐसे में अब उन मुद्दों को हाशिए पर क्यों नहीं ढकेल देना चाहिए जो मुद्दे अतीत के आरएसएस की पहचान के साथ जुड़े थे। यह चिंतन यूं ही नहीं पनपा है और इस चिंतन के पीछे शायद मौजूदा वक्त में संघ के प्रचारक रहे नरेंद्र modi, जो मौजूदा वक्त में भारत के प्रधानमंत्री हैं, उनके जरिए जिन जिन मुद्दों को ठिकाने लगाया गया, जिन जिन मुद्दों को अदालतों के जरिए एक रास्ता दिखाया गया, जिन जिन मुद्दों को बदलते हुए और बिल्कुल यू टर्न लेने की परिस्थिति में आरएसएस को लाकर खड़ा कर दिया गया, इन सारी परिस्थितियों ने पहली बार यह भी बताया कि आरएसएस के तमाम संगठनों में जो फेरबदल होते हैं उस पर भी दिल्ली की चलती है। यानी इस देश की राजनीतिक सत्ता की जरूरत आरएसएस है, लेकिन आरएसएस अपने मुताबिक राजनीतिक सत्ता को अगर हांकना चाहे तो यह मंजूर नहीं है और शायद आरएसएस भी अब ऐसा नहीं चाहती है। यह एक अंदरूनी परिस्थितियां हैं, क्योंकि हर कोई जानता है भारत के भीतर में जब जब जिस जिस मौके पर आरएसएस का स्वयंसेवक उदासीन हो गया चुनाव को लेकर, उस वक्त बुरी तरीके से bjp को हार मिली, चाहे वो जनसंघ का दौर हो, चाहे वो bjp का दौर हो। चौरासी पचासी सिख दंगों को याद कीजिए, उस वक्त bjp के साथ क्या कुछ हुआ इस देश के भीतर में और कैसी राजनीतिक हार मिली, स्वयंसेवक उदासीन था। या फिर शाइनिंग इंडिया के दौर को याद कर लीजिए, उस वक्त तो बाकायदा राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के बड़े नेताओं का कहना था कि संघ का स्वयंसेवक सक्रिय नहीं हुआ, तो अटल बिहारी वाजपेयी चुनाव हार गए। एक बहस यह भी चल पड़ती है, क्या वाकई जिस शाइनिंग इंडिया की गर्त में उस वक्त वाजपेयी की सत्ता चली गई। क्या उसी तर्ज पर मौजूदा वक्त की परिस्थितियाँ इस देश के भीतर बन रही है? और संघ को यह समझना होगा कि क्या नरेंद्र modi जिस रास्ते पर देश को ले जा रहे हैं वो वाकई सिर्फ चकाचौंध दिखाने का है और जमीनी हकीकत कुछ और है? क्योंकि गली मोहल्ले हो, घर हो, गाँव हो, छोटे शहर हो, तमाम जगहों पर bjp के कार्यकर्ता नहीं पहुँचते हैं। bjp के कार्यकर्ताओं के लिए जमीन बनाने का काम भी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के स्वयंसेवक ही करते हैं और उनके सामने बड़ी साफ घुट्टी है। यह घुट्टी बहुत साफ है। अगर सत्ता प्रचारक के हाथ में रहेगी, अगर सत्ता bjp के पास रहेगी, अगर उस सत्ता से तमाम सुविधाएँ संघ के तमाम नेताओं या स्वयंसेवकों को भोगनी है, या फिर आने वाले वक्त में अगर यह समझना है कि इस देश में हिंदुत्व और हिंदू राष्ट्र की कोई परिकल्पना को लेकर चिंतन मनन हो और उस दिशा में कदम भी बढ़े, तो फिर प्रचारक के हाथ में सत्ता रहनी होगी और उसके लिए राजनीतिक तौर पर शिरकत स्वयंसेवकों को करनी होगी। लेकिन ऐसे मौके पर संघ और bjp के भीतर जो भी चिंतन चल रहा हो, लेकिन congress के नेता राहुल गांधी ने अगर इस बार bjp की उस नब्ज को पकड़ने की कोशिश की है जिस नब्ज के आसरे bjp लगातार सामाजिक सांस्कृतिक संगठन कहकर आरएसएस को दरकिनार करती रही और खुद को ही राजनीतिक तौर पर रखती रही, लेकिन राहुल गांधी ने जिस तरीके से राजनीतिक मंशा आरएसएस की बताई और उसकी विचारधारा से इस देश के तमाम मुद्दों को जोड़ने की कोशिश की है, क्या वह सफल हो पाएँगे? क्या congress का संगठन इसके जरिए खड़ा हो पाएगा? क्या congress जिस विचारधारा का जिक्र करती है वह विचारधारा वाकई संघ की विचारधारा से टकराने की परिस्थितियों में इस देश के भीतर आ जाएगी? ये सारे सवाल हैं। हमें लगता है कि आज हिस्टोरिक पर्सपेक्टिव में बहुत सारी चीजों को समझना होगा। सत्तर के दशक में इंडियन एक्सप्रेस में अटल बिहारी वाजपेयी जी का एक लेख छपा था। उस लेख को लेकर इतना घमासान हुआ कि नागपुर में उसको लेकर एक सभा तक बुला ली गई। उस सभा के भीतर खुद गोलवलकर जी मौजूद थे, उस सभा के भीतर दत्तोपंत ठेंगड़ी जी मौजूद थे, अटल बिहारी वाजपेयी को भी बुलाया गया, आडवाणी जी भी की वहाँ पर मौजूदगी थी। तमाम वरिष्ठ नेता जो आपके जहन में आते हैं इस वक्त, जो बड़े बुजुर्ग हो चले हैं, उनकी मौजूदगी थी। लेकिन वो लिखा क्या गया था? उस आर्टिकल में लिखा गया था, भारत एक अनेकतावादी समाज है, इसलिए यहाँ कोई भी विचारधारा आधारित राजनीतिक दल कभी सत्ता में नहीं आ सकता। वह एक दबाव समूह के बतौर सिर्फ अपनी उपस्थिति दर्ज कराता रह सकता है। ऐसे में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से राजनीति में आए स्वयंसेवक के समक्ष दो यक्ष प्रश्न होते हैं।
एक तो यह कि वह सत्ता में आने का सपना ही ना देखे और सिर्फ एक दबाव समूह, प्रेशर ग्रुप के तौर पर काम करता रहे, और दूसरा यह कि वह अपनी विचारधारा से समझौता कर ले और सत्ता में आकर अपने दायित्वों का निर्वाह कर ले, निर्वाह करने लगे। जाहिर है इस बैठक के भीतर में अटल बिहारी वाजपेयी जी से पूछा गया, आपके जहन में क्या चल रहा है, उसको साफगोई के साथ यहां पर रखिए। लेकिन उस आर्टिकल के जरिए अगर मौजूदा वक्त में आप देखेंगे तो आरएसएस की अपनी विचारधारा मौजूदा वक्त में सिर्फ और सिर्फ राजनीतिक सत्ता को पाने के लिए अपने ही प्रचारक नरेंद्र modi के पिलर्स को मजबूत करना है। उसके जितने भी संगठन हैं उन संगठनों की मौजूदा वक्त में कोई मजबूती या उसकी मौजूदगी के साथ उसकी महत्वपूर्ण स्थिति क्या आपको नजर आएगी? नहीं आएगी, क्योंकि एक लंबी फहरिस्त है। लेकिन इन सब के बावजूद भी राहुल गांधी ने उस नब्ज को पकड़ने की कोशिश क्यों की? और congress क्या वाकई congress की विचारधारा जो महात्मा गांधी से जोड़कर लगातार राहुल गांधी बता रहे हैं, और आज ही वर्धा में जब उनका अपना congress का ट्रेनिंग कैंप शुरू हुई तो उस ट्रेनिंग कैंप को संबोधित करते हुए राहुल गांधी ने हिंदू और हिंदुत्व के बीच की एक मोटी लकीर को बतलाया। इस बात का जिक्र किया कि किस तरीके से समाज के भीतर में जो भी तनाव है, समाज के भीतर में जो घृणा की स्थिति है और इस समाज के भीतर और देश के भीतर की जो परिस्थितियां हैं उसको आपको आरएसएस की विचारधारा से जोड़ना होगा। क्या ये वाकई ऐसी परिस्थिति इस देश में बन सकती है कि एक आरएसएस का प्रचारक इस देश का प्रधानमंत्री है और उसके द्वारा जो नीतियां इस देश में, चाहे वह विदेशी निवेश का मसला हो, चाहे इस देश के भीतर में किसानों का मसला हो, मजदूरों का मसला हो, औद्योगिक परिस्थितियों का मसला हो, विदेशी पूंजी का मसला हो, ये सारी परिस्थितियां क्या आरएसएस की उस विचारधारा से जोड़कर देखी जा सकती है या सिर्फ यह एक प्रधानमंत्री की मौजूदा वक्त में अपनी सत्ता को बचाने की जद्दोजहद के तौर पर देखा जाए? यह सवाल और महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है क्योंकि जब congress को दो दो हाथ आरएसएस से करने हैं तो उसे आरएसएस का मतलब भी समझना होगा। और आरएसएस मौजूदा वक्त में किन परिस्थितियों में आकर सिर्फ और सिर्फ चुनावी झंडा उठाकर चुनावी प्रचार करते हुए और उत्तर प्रदेश के भीतर भी गांव-गांव में वह जिस तरीके से आज भी घूम रही है और उनको टास्क दिया गया है कि आपको किस तरीके से हर गांव को हिंदुत्व की विचारधारा को बताते हुए, हिंदू राष्ट्र की परिकल्पना को सामने लाते हुए नरेंद्र modi को और योगी को किस रूप में इस राष्ट्र के हिस्से में अगुवाई करते हुए दिखाना है, यही आपका काम है।
बारह लाख दिए जले, लेकिन क्या किसी ने इस बात का जिक्र किया कि अयोध्या में जो बारह लाख दिए जलाए गए वे उत्तर प्रदेश के हर गांव से ग्यारह ग्यारह दिए लाने का प्रस्ताव संघ के भीतर पास हुआ था और वो दिए वहां से लाए जा रहे थे। कोई खर्चा नहीं था। एक वैचारिक तौर पर या फिर एक सरोकार के तौर पर आरएसएस का प्रभाव ये रहा है। यह ट्रेनिंग bjp की नहीं है, यह ट्रेनिंग किसी पॉलिटिकल पार्टी की नहीं होती है। लेकिन फिर भी अगर आरएसएस की विचारधारा से दो दो हाथ करने हैं तो पहले मौजूदा वक्त में आरएसएस की भीड़ को ही समझ लीजिए, उसको विचारधारा से भी मत जोड़िए, क्योंकि हम जिन फेरिस्त को आपके सामने रखेंगे उसमें आरएसएस की विचारधारा को धूमिल करने वाला कोई शख्स हो सकता है आपके जहन में आए तो आप कहेंगे उसके अपने प्रचारक ही हैं जो मौजूदा वक्त में इस देश के प्रधानमंत्री हैं। उनकी धारा, उनकी विचारधारा हाशिए पर है। मौजूदा वक्त में सत्ता ही विचारधारा है और सत्ता को बनाए और टिकाए रखने की परिस्थितियों को बनाए रखना ही उस विचारधारा को लागू कराने सरीखा इस दौर में आरएसएस के लिए है। क्योंकि आरएसएस अपने तौर पर लगभग इस देश में उसकी साठ हजार शाखाएं हैं। शाखाएं सबसे ज्यादा केरल में भी है और उत्तर प्रदेश में भी है। बाकी प्रांतों में राजस्थान एक महत्वपूर्ण आता है, वहां पर भी है। छत्तीसगढ़ एक महत्वपूर्ण प्रांत आता है, वहां पर भी है। मध्य प्रदेश महत्वपूर्ण प्रांत आता है, वहां पर भी है। बंगाल में भी है। बंगाल में जीत नहीं मिलती है, केरल में हाशिए पर है। उत्तर प्रदेश में किसी तरीके से बरसों बरस के बाद सत्ता में वो लौटी है। भारत के भीतर में 10 साल के बाद राजनीतिक सत्ता यानी 2014 के बाद जब 2014 में मिली तो 2014 का पाठ एकमात्र यही रहा। संघ के प्रचारक के तौर पर नरेंद्र modi का जिक्र कर लीजिए या आरएसएस के भीतर से उठती हुई आवाज सर संघ चालक मोहन भागवत के जरिए कर लीजिए कि अब इस सत्ता को नहीं खोना है। क्योंकि जब आप congress के दौर में चले जाएंगे तो उस दौर में टेररिज्म और आरएसएस को जोड़ा गया। उस वक्त के गृह मंत्री ने सीधे तौर पर जोड़ा और कहीं ना कहीं एक कटघरा टेररिज्म के दायरे में आरएसएस को जोड़कर खड़ा किया जा रहा था। और जो बात सलमान खुर्शीद अपने तौर पर लिख गए उन बातों के जिक्र करने की जरूरत है नहीं, क्योंकि वह बातें इतनी मोटी किताब के भीतर में चंद लाइनों में जिस तरह लिखी है वो शायद भारतीय समाज का सच नहीं है। भारतीय समाज का सच कुछ और है, क्योंकि साठ हजार शाखाओं में लगभग पचास लाख स्वयंसेवकों की मौजूदगी एक हफ्ते के भीतर में अलग-अलग जगहों पर नजर आती ही है। लगभग पचपन हजार गांवों में आरएसएस की शाखाएं चलती हैं। अस्सी से ज्यादा इसके छोटे बड़े संगठन हैं जो कमोवेश भारत और इस देश की मिनिस्ट्री जितना काम नहीं करती है, उस मिनिस्ट्री से जुड़े हुए इनके अपने संगठन अपने तौर पर काम करते हैं।
आपके जहन में तुरंत आएगा एचआरडी मिनिस्ट्री, एजुकेशन मिनिस्ट्री। यह फैक्ट है कि एचआरडी मिनिस्ट्री के भीतर बड़ी तादाद में आरएसएस के लोगों की नियुक्ति इस दौर में हुई है। यह फैक्ट है कि भारत की एजुकेशन पॉलिसी कैसी होनी चाहिए, इसको तय करने वाले आरएसएस से जुड़े हुए वही लोग हैं जो यहां के शिशु मंदिर या सरस्वती बाल मंदिर या फिर उसी तरीके से जो देखते आए एजुकेशन को उस रूप में चाहते हैं, भारत उस रूप में निकल कर आए। यह अलग मसला है कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी आपको प्राइवेटाइज की दिशा में ले जाती है, आपको पैसे की दिशा में ले जाती है, शिक्षा और यूनिवर्सिटी चलाने के लिए पूंजी होनी चाहिए और पढ़ने वाला एक कंज्यूमर होना चाहिए, इस दिशा में ले जाती है। लेकिन जिक्र उससे हटकर है। जिक्र इसलिए हटकर है क्योंकि ध्यान दीजिए, modi काल में उन तमाम बातों को अपनाया गया जिसे आरएसएस नहीं अपनाती है। आरएसएस ने खुले बाजार की वकालत कभी नहीं की, आरएसएस ने कॉरपोरेट सहयोग की वकालत modi से पहले कभी नहीं की, आरएसएस ने विदेशी पूंजी की वकालत कभी नहीं की, आरएसएस ने विदेशी निवेश की वकालत, वह भी डिफेंस तक में इम्पॉसिबल है। और उससे पहले याद कीजिए तो वाजपेयी सरकार के दौर में तो इस बात का भी जिक्र होता था कि कैसे इंश्योरेंस सेक्टर में आ जाएगा। लेकिन अब स्थिति बदल गई है। और तो और जो ग्लोबलाइजेशन का जिक्र modi कर रहे हैं, जिस तरीके से आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक की नीतियों को अपना रहे हैं, आरएसएस तो इसमें कहीं फिट बैठती नहीं है। वह तो स्वदेशी का जिक्र करती थी, वह तो किसान संघ के जरिए इस देश के किसानों को हक दिलाने का जिक्र करती थी। भारतीय मजदूर संघ की पहचान यही थी, वह मजदूरों की लड़ाई लड़ती थी। सारी चीजें धराशायी हो गई है इस दौर में। आरएसएस की विचारधारा क्या वाकई है या विचारधारा मौजूदा वक्त में सिर्फ modi सरकार की है जो नीतियों और कानून के जरिए इस देश में लागू हो जाती है? यह कैसे होती है, किस रूप में होती है और किस तरीके से डाइवर्ट किया जाता है लोगों का ध्यान, यह भी बार-बार छिटपुट जिक्र होता है। वृहद तौर पे इसका जिक्र कोई नहीं करता है। कोई नहीं जानता है कि इस दौर में लव जिहाद आया, कैसे चला गया, इस दौर में धर्म परिवर्तन या धर्मांतरण का जिक्र क्यों हुआ, कैसे हुआ, कैसे गौहत्या या गौमांस का जिक्र हुआ, उसके जरिए क्या-क्या इस देश के भीतर हुआ, किस तरीके से गरबा में मुस्लिम का प्रवेश ना हो, इस दिशा में भी सक्रियता दिखाई दी। कौन थे ये लोग जो सक्रिय हो गए थे? और दलित उत्पीड़न की परिस्थिति हो या मुस्लिमों को हाशिए पर ले जाने की परिस्थितियां हो, क्या इन सारी परिस्थितियों के बीच में आरएसएस की विचारधारा काम कर रही थी या रूल ऑफ लॉ यानी कानून का राज सत्ता के अनुकूल किस तरीके से हो जाए और इस समाज के भीतर का वह तबका जो पढ़ा लिखा नहीं है या फिर जो चाहता है कि सत्ता में उसकी कहीं दखलंदाजी इस रूप में रहे जहां पर वो चाहे झंडे उठा ले, जहां चाहे नारा लगा ले, जहां चाहे कोई हिंसक वारदात भी कर दे, तो भी कानून उसके साथ खड़ा रहे।
ध्यान दीजिए, इस दौर में रूल ऑफ लॉ को भी सत्ता के अनुकूल परिभाषित करने की कोशिश इसी दौर में हुई है। लेकिन क्या किसी पॉलिटिकल पार्टी ने इस बात का जिक्र किया कि कानून का राज होना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से सत्ताएं चलनी चाहिए, और इस तरीके से जब आप एक कानूनी ढांचे को ही अपने अनुकूल बनाने के लिए उस तबके को उभार रहे हैं जो तबका इससे पहले की परिस्थितियों में लगातार गरीबी, मुफलिसी, हाशिए पर था और उसको सेंटर स्टेज में लाने की परिस्थिति में कभी कोई राजनीतिक सत्ता नहीं आई, तो आपने कानून के लिए उनको लाभान्वित कर दिया और उनके द्वारा की गई हर हरकत, हर हरकत का मतलब जो सत्ता के अनुकूल हो। क्या ये आरएसएस की विचारधारा थी? आरएसएस की विचारधारा शायद इस रूप में नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद भी राहुल गांधी ने उस नब्ज को पकड़ने की कोशिश की है जहां पर आप आरएसएस को सिर्फ सामाजिक और सांस्कृतिक संगठन नहीं कह सकते हैं, जहां पर आप अपने आप का बचाव यह कहकर नहीं कर सकते हैं कि हमारा संगठन तो सौ बरस से चला आ रहा है। जी नहीं, यह वो संगठन नहीं था जो आरएसएस की उत्पत्ति जिस रूप में हेडगेवार और गोलवलकर से होते हुए देवरस की परिस्थितियों से निकलकर यहां तक पहुंची है। लेकिन क्या मौजूदा वक्त में bjp और आरएसएस की जरूरत भी नरेंद्र modi यानी मौजूदा वक्त के प्रधानमंत्री हो गए और ये अपने आप को एक कल्ट फिगर के तौर पर खड़ा करते चले आए? हो सकता है, ये क्यों नहीं हो सकता है। हमारे पीछे एक किताब रखी है, ये एमजी वैद्य की है। एमजी वैद्य उस वक्त दिल्ली में थे और एक प्रचारक के तौर पर भी थे और इनकी पहचान दरअसल उस प्रवक्ता के तौर पर थी या नुमाइंदगी के तौर पर थी आरएसएस के। उस समय सुदर्शन जी हुआ करते थे। गुजरात में दंगे हुए थे और झंडे वलान में जो आरएसएस का हेडक्वार्टर है वहां पर इनकी बैठक होती थी। और जिस वक्त दंगों की शुरुआत हुई उस वक्त जब इनसे हमारी मुलाकात हुई तो उस मुलाकात के वक्त जो सुदर्शन जी से वो मुलाकात कराने ले गए उस वक्त उनके जहन में यही था, क्या गोधरा में जो कुछ हुआ उसके फलस्वरूप उसके रिपकल्शंस में कितनी मौतें हुई हैं, यानी किस तरीके से विरोध हो रहा है या नहीं हो रहा है और वहां पर हिंसा की शुरुआत हुई है या नहीं हुई है। ये परिस्थितियां थी, हमने अपनी किताब में भी इसका जिक्र किया है। लेकिन सवाल आज उससे हटकर है। सवाल यह है, क्या वाकई जिस हिंदुत्व का जिक्र मौजूदा राजनीतिक सत्ता करती है और जिस तरीके से हर चीज को वह राजनीतिक सत्ता के साथ जोड़ देती है और उसकी प्रक्रिया में इस देश के समाज को वह अपने साथ जोड़ने का प्रयास करती है और उसको कानूनी तौर पर या कहें प्रशासनिक तौर पर या कहें राजनीतिक तौर पर जब जोड़ लेती है तो फिर दूसरी पॉलिटिकल पार्टी के पास कुछ उपाय ही नहीं बचता है कि वो क्या शब्दों का इस्तेमाल करे। सबको पता है इस देश में महंगाई है, सबको पता है कि तेल की कीमतें, पेट्रोल की कीमतें इतनी भयावह हो चली है कि महंगाई चरम पर है। सबको पता है बेरोजगारी इस देश में जबरदस्त है, सबको पता है इस देश में कोर सेक्टर हमारा नेगेटिव में जा रहा है, सभी को पता है कि हम रिजर्व बैंक के जरिए इस देश की बैंकिंग प्रोसेस को भी किस तरीके से खोखला कर रहे हैं।
सबको इस बात की जानकारी है कि आर्थिक परिस्थितियों को लेकर यह सरकार फेल हो गई है। लेकिन इन सब के बावजूद भी क्या कोई पॉलिटिकल पार्टी वाकई खड़ी हो पाती है यह कहते हुए कि क्यों प्रधानमंत्री बार-बार केदारनाथ में जाकर बैठ जाते हैं, मंदिरों का जिक्र करते हैं? या फिर अगर आप ध्यान दीजिए तो कनाडा से मां अन्नपूर्णा देवी की मूर्ति आई है, 100 बरस पहले प्रधानमंत्री ने बताया 1913 में वो वहां चली गई थी, वहां के एक म्यूजियम में रखी थी और वहां से उनको अपने प्रयासों से ले आया गया और अब दिल्ली से लेकर बनारस तक की मां अन्नपूर्णा देवी की यात्रा निकल रही है और उसके साथ तमाम लोगों को जोड़ते हुए चला जा रहा है। क्या जिन गांवों से होकर निकलेगी, जाहिर है वो पूरा उत्तर प्रदेश का हिस्सा होगा, बड़ा हिस्सा दिल्ली से उत्तर प्रदेश की सीमा लगी हुई है। और उत्तर प्रदेश की अपनी आर्थिक बदहाली, वहां की नौकरी की परिस्थितियां, वहां के युवाओं के भीतर का चिंतन, और यह चिंतन उनको खुदकुशी तक ले जा रहा है। क्या इस दौर में कोई इन शब्दों को उठा सकता है? नहीं उठाएगा, बचेगा, क्योंकि जिक्र होगा कि हम भी तो हिंदुत्व की बात करते हैं, हम भी तो हिंदू हैं, तो हम मां अन्नपूर्णा की मूर्ति को जिस तरीके से स्थापित करने की दिशा में तमाम गाजे बाजे के साथ ले जाया जा रहा है, इन परिस्थितियों में हम साथ खड़े हैं। यानी राजनीतिकरण सत्ता करेगी, लेकिन राजनीति की परिस्थितियों में साफगोई के साथ इस देश की परिस्थितियों को उभार पाने की क्षमता इस देश के राजनीतिक दलों और नेताओं में नहीं है। कैसे सामना होगा इन परिस्थितियों का, सवाल इतना भर नहीं है। सवाल तो यह भी है कि जब हम जिक्र कर रहे हैं कि अयोध्या में ये लगभग 12 लाख दिए जले और हर गांव को उससे जोड़ने का प्रयास हुआ, तो इसका मतलब क्या है? अब इसके बाद की परिस्थिति में आइए और ध्यान देने की शुरुआत कीजिए, क्योंकि खुद आरएसएस के बनाए हुए तमाम संगठनों में जो भी परिवर्तन होता है वह परिवर्तन दिल्ली के कहने के अनुसार होता है। आपके जहन में आएगा ऐसा कौन सा परिवर्तन हुआ है, तो विश्व हिंदू परिषद के अध्यक्ष तोगड़िया कैसे हटे, उनके बदले कौन कैसे आया, किसान संघ में बदलाव कैसे हुआ, भारतीय मजदूर संघ में कैसे बदलाव हुआ, स्वदेशी जागरण मंच में कैसे बदलाव हुआ, इतिहास संकलन समिति में कैसे बदलाव हुआ, वनवासी कल्याण आश्रम में कैसे बदलाव हुआ, कैसे बदलाव हुआ। ऐसे एक लंबी फहरिस्त है तमाम संगठनों की, उसके भीतर भी राजनीतिक तौर पर बदलाव किया गया, ये सोचते समझते हुए कि आने वाले वक्त में यही ऑर्गेनाइजेशन bjp के लिए खाद पानी का काम राजनीतिक तौर पर करेंगे। लेकिन अपनी पढ़ाई आरएसएस की इस रूप में नहीं रही थी, तो क्या आरएसएस बदल गया? लेकिन उसके बावजूद भी अगर मौजूदा वक्त में राहुल गांधी ये सोच रहे हैं और congress ये सोच रही है, तो उसके अपने संगठन की ट्रेनिंग आरएसएस और modi या प्रचारक की परिस्थितियों को समझने की रखनी होगी, क्योंकि भारतीय समाज में जिस अनेकतावादी समाज का हमने जिक्र किया, उस फेरिस्त में जब आप निकल कर आएंगे, सोचिए गीता विद्यालय, 1946 में गोलवलकर ने बनाया था, लेकिन गीता प्रेस आज की तारीख में आर्थिक तौर पर संकट में है, कोई पूछने वाला नहीं है, उसकी आर्थिक स्थिति नाजुक है। सरस्वती शिशु मंदिर 1952 में गोरखपुर में बनाया गया था, उनके भीतर की परिस्थितियां झांकिएगा तो और दयनीय स्थिति है। विद्या भारती अखिल भारतीय शिक्षा संस्थान जो था, तकरीबन तीस हजार विद्यालय हैं, 1977 में इसे देवरस ने खड़ा किया था, उनकी स्थिति क्या है। भारतीय मजदूर संघ और स्वदेशी जागरण मंच, भारतीय मजदूर संघ उन्नीस सौ पंचानवे में दत्तोपंत ठेंगड़ी ने क्या सोचकर बनाया था और आज वो क्या काम कर रहा है, और इस देश के मजदूरों की जो हालत है उसमें वह कुछ नहीं कर सकता है, लेकिन अपने तौर पर भारतीय मजदूर संघ के पास जो एसेट है हर शहर शहर वो सबसे बड़ा एसेट है और उस पर कब्जा और कोई नहीं bjp करेगी आने वाले वक्त में, वो राजनीतिकरण उसका हो जाएगा। या फिर स्वदेशी जागरण मंच को लीजिए, उसका राजनीतिकरण कैसे हो गया। मुरलीधर राव इस वक्त जो मध्य प्रदेश में है, वह जिन बातों जो कहते हैं मेरी जेब में एक जेब में ब्राह्मण है, एक जेल में बनिया, इस बात का जो जिक्र कर गए, उनकी तारीफ दत्तोपंत ठेंगड़ी ने वाजपेयी काल में यह कहकर की थी कि यह स्वदेशी का भार उठाएंगे, लेकिन चीजें देखिए पॉलिटिकली कैसे बदल गई। ये सारी परिस्थितियों में जब आप एक एक चीज को देखना शुरू करेंगे और उन परिस्थितियों को जब देखिए तो उसके बाद आइए, सिर्फ एक ही संगठन ऐसा है जो अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद, जो 1949 में इसको बनाने वाला कौन शख्स था, बलराज मधोक थे। यही एकमात्र काम करता है और सीधे कहें तो खुद इस दौर में bjp भी जानती है कि वीपी रहे या भारतीय जो जनता युवा मोर्चा है वही काम का है, बाकी कोई काम का नहीं है, बाकी सब हमारे लिए और हमारी जरूरत के हिसाब से काम करेगा। और इस फहरिस्त में सेवा भारती है, संस्कार भारती है, लघु उद्योग भारती है, क्रीड़ा भारती है, क्रीड़ा भारती खेल, उसका कोई योगदान आपको खेल के दौर में नजर नहीं आएगा। इसी तरीके से प्रज्ञा भारती, विश्व हिंदू परिषद भी इस दौर में देखिए, राष्ट्रीय सेविका समिति, एक लंबी फहरिस्त है और इसको जब हम जोड़ते चले जाते हैं तो लगभग 50 संस्थान ऐसे हैं जो सीधे जुड़े हुए हैं, जिसमें हिंदू जागरण मंच भी है, विश्व संवाद केंद्र भी है, और उसके अलावे 30 ऐसे हैं जो अलग-अलग तरीके से जुड़े हुए हैं। सवाल सबसे बड़ा यह हो चला है कि क्या वाकई आरएसएस के पास कोई विचारधारा है, या इस देश के जिस तरीके से कंगाल बना दिया गया और जिस तरीके से आर्थिक तौर पर इस देश को 20 बरस पीछे ढकेल दिया गया है, आने वाले वक्त में इस देश की युवा पीढ़ी के पास क्या बचेगा, कुछ नहीं बचेगा। ऐसे वक्त में हम उस आरएसएस का जिक्र करने की दिशा में तो कहीं नहीं निकल गए जो आरएसएस है ही नहीं। और जब आरएसएस नहीं है तो क्या आरएसएस को ढाल बनाकर आरएसएस के नाम पर इस देश के भीतर में जिन बातों का हम जिक्र कर रहे थे, लव जिहाद से धर्मांतरण तक या दलित उत्पीड़न से लेकर मुस्लिमों को हाशिए पर ढकेलने, उन परिस्थितियों को कहीं सत्ता कानूनी जामा पहनाकर ढाल तो नहीं बना रही है। हमें लगता है एक ट्रांसपेरेंसी की परिस्थिति इस देश के राजनीतिक दलों की तत्काल की जरूरत है।
जब तक वह नहीं समझेंगे और नहीं समझाएंगे इस देश की परिस्थितियों में, तब तब आरएसएस बार बार निकलकर सामने आ जाएगी और वो हर बार कहेगी कि हमारा तो कुछ bjp से लेना देना नहीं था, जैसे उसने पल्ला झाड़ा था अटल बिहारी वाजपेयी के शाइनिंग इंडिया से। कल अगर नरेंद्र modi की सत्ता ढहढा कर गिर जाए, आरएसएस को एक सेकंड नहीं लगेगा खुद को अलग कर इस देश के पुराने मूल्यों के अनुसार इस देश की संस्कृति को बचाने के नारे लगाते हुए, एक सेकंड का वक्त नहीं लगेगा। तो क्या यह एक ऐसी परिस्थिति में है जहां पर सत्ता भी हमारे पास है और विरोध भी हमारे पास रहे? ऐसी स्थिति इस देश के भीतर में संघ और bjp और modi के रिश्तों का यह पूरी परिस्थिति है क्या? यह सवाल है। और इस सवाल पर आखिरी जवाब यही है कि जो फंसते हैं इस प्रक्रिया में हिंदुत्व का नाम लेकर, जो फंसते हैं इस प्रक्रिया में संघ का नाम लेकर या उसकी विचारधारा को लेकर, जो फंसते हैं इस बात को लेकर कि संघ के प्रचारक के तौर पर मौजूदगी में क्या कुछ इस देश में हो रहा है, उन्हें यह समझना होगा कि इस दौर में राजनीतिक सत्ता के हाथ में उस कमान उस कमान उसके हाथ में है जिसके जरिए इस देश के तमाम कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशंस को चला पाने की स्थिति में वही सत्ता है जिस सत्ता के लिए आरएसएस भी सत्ता बनी रहे मायने रखता है। कैबिनेट मिनिस्टर्स भी कौन बनेंगे वही मायने रखता है कि सत्ता कैसी बनी रहे। हर चेहरा, हर संगठन, हर ऑर्गेनाइजेशन सिर्फ मायने रखता है यह सत्ता बरकरार रहे, और सत्ता बरकरार रहे इसीलिए वह संगठन, वो व्यक्ति, वो चेहरा, वो ऑर्गेनाइजेशन, वो सांस्कृतिक रूप या फिर वो सामाजिक समझ कोई मायने नहीं रखता है। और इनकी जरूरत भी ये बरकरार रहे, इस दिशा में आकर दोनों धाराएं मिल गई हैं। आखिरी बात है, ये वाकई ऐसी परिस्थिति है जब देश के तमाम लोग इन बातों को जानते समझते हुए आरएसएस के स्वयंसेवक भी इन बातों को अगर जान जान रहे हैं, समझ रहे हैं, जैसे कैबिनेट मिनिस्टर समझते हैं, जिन बातों का जिक्र बार बार होता है कि उनकी भी क्या हैसियत है, कोई हैसियत है या नहीं है। ये सारी परिस्थितियों के बीच एक सवाल यही है कि अपराध को विचारधारा से जोड़ना और विचारधारा का ही अपराधीकरण कर देना, ये लकीर जो राजनीतिक दल जिस दिन खींच देगा वो समझ जाएगा कि इस देश के भीतर में वैचारिक तौर पर अपराधीकरण की परिस्थितियों को कैसे जन्म दिया गया और पॉलिसीगत निर्णयों के आश्रय इस देश को किस तरीके से खोखला और कंगाल बना दिया गया और उसको कानूनी जामा पहनाते हुए इस देश के जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशंस हैं वो सिर्फ और सिर्फ सत्ता के लिए क्यों काम करने लगे और क्यों हर वक्त ये लगने लगा कि दरअसल संविधान जो जीने का अधिकार देता है और जो हर कोई इस बात का अधिकार देता है कि वह सवालों को उठा सके, उस सवालों को उठाते वक्त भी उस पर इस देश में अगर राजद्रोह और राष्ट्रद्रोह लग जाता है और उनकी तादाद लगातार बढ़ती चली जाती है, तो इसका मतलब यह नहीं है कि इस देश के भीतर में कोई विद्रोह का बुलबुला है। इसका मतलब यह है कि इस देश को इन्हीं बातों में इंगेज कर दिया जाए।
इन्हीं बातों में उलझा दिया जाए। अब ये राजनीतिक दल और नेताओं पर है, वो कितना उलझते हैं या किस तरीके से जनता के भीतर की उलझन को साफ के साथ दिखला देते हैं और समाधान दिखाते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।